शर्मा को खतरनाक खिलाड़ी मानते हैं तो इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। दोस्तों, हार्दिक पांड्या की तूफानी पारी के बाद रोहित शर्मा ने शतक लगाकर अफगानी शेरों पर किया प्रहार। जी हां दोस्तों, भारत और अफगानिस्तान के बीच खेले गए इंट्रा स्क्वाड मुकाबले में हार्दिक पांड्या के तूफानी प्रदर्शन के बाद रोहित शर्मा ने शतक लगाकर अफगानिस्तानी को करारी शिकस्त दे डाली। तो आखिरकार कैसे हार्दिक पांड्या और रोहित शर्मा ने मिलकर अफगानिस्तान को हार का मुंह दिखाया, ये तो हम आपको बताएंगे ही, साथ ही साथ इस रोमांचक मुकाबले की पूरी हाईलाइट का वीडियो भी हम आपको दिखाने वाले हैं, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है, हार्दिक पांड्या और रोहित शर्मा में से कौन खतरनाक बल्लेबाज है? हमें अपने जवाब कमेंट में जरूर बताइए। दोस्तों, भारत और अफगानिस्तान के बीच आज इंट्रा स्क्वाड महामुकाबला खेला गया, जहां भारत की कप्तानी रोहित शर्मा ने की तो वहीं अफगानिस्तान की कप्तानी राशिद खान ने करी। जहां सबसे पहले विरोधी टीम के कप्तान राशिद खान ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करने का फैसला किया, जहां पर पहले बल्लेबाजी करते हुए राशिद खान की टीम की तरफ से ओपनिंग करने आए उस्मान गनी और रहमतुल्लाह गुरबाज ने पारी को संभाल लिया और दोनों ने मिलकर ताबड़तोड़ बल्लेबाजी करते हुए पावर प्ले में 45 रन बटोर लिए और भारतीय टीम के गेंदबाजों की धज्जियां उड़ा दी। भारतीय गेंदबाजों के सामने अफगानिस्तान के बल्लेबाजों ने तहलका मचा दिया था, जहां भारतीय टीम के गेंदबाज विकेट लेने के लिए तरस रहे थे और भारतीय टीम के गेंदबाजों ने पूरी कोशिश की, लेकिन फिर भी भारत को एक भी विकेट नहीं मिल रहा था और दोनों बल्लेबाज ताबड़तोड़ प्रदर्शन करते हुए चौदह ओवर तक अपना अपना अर्धशतक पूरा कर चुके थे। लेकिन यहां पर भारतीय टीम के गेंदबाज युजवेंद्र चहल ने तहलका मचाते हुए उस्मान गनी को बयालीस गेंदों पर पांच चौके और चार छक्के की मदद से पचपन रनों की पारी खेलने के बाद क्लीन बोल्ड कर दिया। लेकिन इसके बाद बल्लेबाजी करने इब्राहिम जादरान आते हैं तो दूसरी तरफ से कप्तान गुरबाज ताबड़तोड़ बल्लेबाजी कर रहे थे और ताबड़तोड़ बल्लेबाजी करते हुए उन्होंने टीम को संभाल कर रखा और दूसरी तरफ से इब्राहिम जादरान अठारह गेंदों पर तेईस रन बनाकर अंतिम गेंद पर मोहम्मद सिराज के हाथों क्लीन बोल्ड हो गए। लेकिन दूसरी तरफ से बल्लेबाजी करने आए अंत तक डटकर सामना करते हुए गुरबाज ने एक छोर को पकड़े हुए थे। इकसठ गेंदों पर आठ चौके और छह छक्के की मदद से एक सौ बारह रनों की नाबाद पारी खेली और इस बीच उन्होंने जिस तरीके से ताबड़तोड़ प्रदर्शन किया उसके सामने भारत कमजोर दिखाई देने लगा और भारतीय टीम के सामने अफगानिस्तान की टीम ने एक सौ चौरानवे रन दो विकेट के नुकसान पर बना दिए थे और एक सौ पंचानवे रनों का लक्ष्य भारत को दिया। जहां एक सौ पंचानवे रनों के लक्ष्य का पीछा करने भारतीय टीम उतरी तो गिल और रोहित शर्मा के ऊपर काफी ज्यादा उम्मीद थी। जहां रोहित शर्मा एक तरफ से टीम को पकड़कर डटकर बल्लेबाजी कर रहे थे तो वहीं दूसरी तरफ से गिल ने अपना खाता तक नहीं खोला और ज्यादा ही परेशान दिखाई दिए। लेकिन तीसरे ओवर में वो ग्यारह गेंदों पर एक रन बनाने के बाद नवीन उल हक की गेंद पर क्लीन बोल्ड हो गए थे। और अब बल्लेबाजी के लिए virat kohli आते हैं, जहां virat kohli काफी ज्यादा परेशान दिखाई दे रहे थे तो उनको और भी ज्यादा परेशान करने का काम मुजीबुर रहमान ने कर दिया, जहां मुजीब ने शानदार गेंदबाजी करते हुए virat kohli को सात गेंदों पर मात्र तीन रन बनाने दिए।
और उन्हें क्लीन बोल्ड कर दिया। तो वहीं बल्लेबाजी करने आए सूर्य कुमार यादव पाँच गेंदों पर मात्र तीन रन बनाकर पावर प्ले की गेंद पर राशिद खान के सामने क्लीन बोल्ड हो गए थे। लेकिन पावर प्ले में मात्र 25 रन बनाने के बाद पारी को संभालने एक बार फिर से हार्दिक पांड्या और दोनों ने मिलकर ताबड़तोड़ प्रदर्शन करना शुरू कर दिया। जहाँ पर एक तरफ़ से रोहित शर्मा टीम को संभालकर बल्लेबाजी कर रहे थे तो वहीं दूसरी तरफ़ से हार्दिक पांड्या तेज तर्रार बल्लेबाजी करके छक्कों की बारिश कर रहे थे। लेकिन हार्दिक पांड्या ज़्यादा देर तक शांत नहीं बैठे थे और ऐसे में उन्होंने नबी की गेंद पर लगातार तीन छक्के जड़ दिए और अपना उग्र रूप दिखाया। लेकिन हार्दिक पांड्या भी ज़्यादा देर तक चल नहीं पाए और चौदहवें ओवर में मात्र उनचास रन, अट्ठाईस गेंदों पर तीन चौके और तीन छक्के की मदद से बनाकर विकेटकीपर के हाथों नबी की गेंद पर कैच आउट हो गए। लेकिन अब बल्लेबाजी के लिए संजू को भेजा गया। लेकिन इसी बीच रोहित शर्मा ने अपना अर्धशतक पूरा किया। लेकिन अभी भी पाँच ओवर में जीत के लिए पचहत्तर रनों की आवश्यकता थी और यहाँ पर रोहित शर्मा पूरी तरीके से सेट हो चुके थे और रोहित शर्मा ने यहाँ पर ताबड़तोड़ बल्लेबाजी करते हुए एक ही ओवर में दो चौके और दो छक्के जड़ दिए। लेकिन दूसरी तरफ़ से संजू मात्र तीन रन बनाकर रन आउट हो गए। इसके बाद बल्लेबाजी करने रविंद्र जडेजा भी ज़्यादा देर तक नहीं रुक पाए और मात्र पाँच रन बनाकर अठारहवें ओवर में फजल हक फारूकी की गेंद पर एलबीडब्ल्यू आउट हो गए थे। लेकिन अभी भी ओवर में जीत के लिए अट्ठाईस रनों की आवश्यकता थी और यहाँ पर रोहित शर्मा ने पहले ओवर में दो चौके लगाकर दस रन बटोरे। लेकिन अंतिम ओवर में फिर भी अठारह रनों की आवश्यकता पड़ी तो पहली गेंद पर अक्षर पटेल ने रोहित शर्मा को स्ट्राइक दे दी और यहाँ पर रोहित शर्मा ने पहली दो गेंदों पर दो चौके जड़ दिए। लेकिन अभी भी तीन गेंदों पर दस रनों की आवश्यकता थी, जहाँ अगले दो गेंदों पर छह रन रोहित शर्मा ने बटोर लिए थे। लेकिन अंतिम गेंद पर अभी भी चार रनों की आवश्यकता थी और रोहित शर्मा ने सामने की तरफ़ आगे बढ़कर छक्का लगा कर दिया और भारतीय टीम को शानदार जीत दिलाई। लेकिन रोहित शर्मा के शानदार बासठ गेंदों पर दस चौके और छह छक्के की मदद से 125 रनों की पारी की बदौलत भारत को जीत मिलती है और इस शानदार जीत को देखकर पूरा स्टाफ मैनेजमेंट काफ़ी ज़्यादा खुश है और अफ़गानिस्तान के खिलाफ होने वाले मुकाबले में जीत की उम्मीद भी कर रहा है। तो दोस्तों, आपको क्या लगता है, भारतीय टीम अफ़गानिस्तान के खिलाफ जीत दर्ज कर पाएगी या नहीं? हमें अपने जवाब कमेंट में ज़रूर बताइए और ऐसे ही शानदार खबरों के लिए सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को।